जो बेंकिंग फ्राड होते हैं, जो किसी भी प्रकार से आपके खाते से पैसा निकाल लिया जाता है, ट्रांजेक्शन करवा लिया जाते हैं, कुछ लालच देकर, उस प्रकार की इस्तिती में क्या करें, उसके लिए एक बड़ी अच्छी तातकालिक विवस्ता है, जो बहुत कम लोगों को भी मालूम है, इसमें MHA ने एक नंबर जारी किया है, ये नंबर मैं आपको कई बार दो या तीन बार रिपीट करूँगा, 155-260, ये नंबर है, 155-207, ये नंबर को नोट डाउन करके रखिए, कभी भी किसी भी कारण वश, अगर कोई फ्राड होता है आपक उस नंबर से आप फोन लगाएंगे, तभी काम हो पाएगा, ये आवश्चा के ध्यान रखिए, कि आपको जो आपका फोन मॉबाइल नंबर है, या जो भी आपका फोन नंबर है, जो बेंकिंग के ट्रांजेक्शन के लिए, किसी प्रगार के बेंकिंग ट्रांजेक्शन के रेइस्टरड है उस नमबर से आप ये 155-260 नमबर पर फोन लगाईए आप फोन लगाएंगे तो ये अभी MP और 36 गड़ के लिए कारे कर रहा है आप से चुकि अपने MP में हैं तो MP पूछा जाएगा जब MP का आप बताएंगे तो आप से कुछ जानकरिया ली जाएंगी जैस कि इस तरह के नमबर का कोई दूसरा जहां से देके आप से पिन वगएरा भी पूछ सकता है तो एक तो ये नमबर आप विशेश रूप से ध्यान रखिए जब आप ये बता देंगे तो ये विवस्ता इस प्रकार से की गई है MHA द्वारा जिसमें साइबर रास्ती साइबर Crime Bureau है वो और जितने भी banking portal है including Reserve Bank Reserve Bank सारे banks सारे जितने भी UPI है जितने भी financial transaction के portal है ये सब इस से जुड़े हुए है ततकाल आपका message इन सभी banking संस्थानों को चला जाता है banking agencies को चला जाता है क्योंकि जब fraud होता है एक bank से दूसरे bank के में transaction होने में थोड़ा time लगता है ये bank तब जाके तब वो duration का जो समय उसमें अगर इनके पास message पहुँच गया तो आपका पैसा उस पूरे route में कहीं भी रुख जाएगा अगर मालीजे एक bank से चल दिया है दूसरे bank तक जाने के लिए तो उस route पर रोग दिया जाएगा आपका पैसा आपको वापस आ जाएगा मैं आपकी जानकरी में रखना चाहूंगा कि इस नंबर के आने से करोड़ो रुपए वापस कराए गए हैं MHA द्वारा और साइबर पुलिस द्वारा करोड़ो रुपए वापस हुए हैं लोगों को यह मालूम नहीं है 155-260 यह एक ऐसा नंबर है इसमें आप इसको जरू नेशनल साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पॉर्टल है इस पॉर्टल पर आप अपनी एप्लिकेशन अपनी शिकाहत दर्ज कर दें वो पॉर्टल एक्टिव होके सारी सारी सर्च करता है सारा सब कुछ निकालता है और उसके बाद में आपके पैसे वापस कराने की प्रक्र होती है या फिर उन्हों को आइडेंटिफाई कर लिए जाता है जिनने बदाशी की